हेलो स्टेंड गुड मॉर्णिंग अल फ्यू नाव इस्टार्ट योर कमेश्थी तो लाइस्ट क्लास में हमने आपको इलेक्ट्रॉनिक अन्फिगेशन निकाल के दिया था वन टू थर्टी तो पहले वन टू फोटी तक करते हैं उसके बाद हम आगे सिखते हैं तो नाव इस्टार्ट इलेक्ट्रॉनिक अन्फिगेशन ठीक है कल हमने थर्टी तक निकाला था वन टू थर्टी तक हो गया था अब थर्टी वन गैलियम का जर्मेनियम का अर्सेनिक का सलेनियम का ब्रोमीन का क्रिब तंन का इनकान निकालते हैं डिस उन इसय आपैंग में थर्टी वन थर्टी थिठी थर्टी थर्टी फर्टी फाल क्तरी 3s2, 3p6, 4s2, 3d10, count करो कितना हुआ, 2, 2, 4, 6, 10, 2, 12, 18, 20, 30, के टेलेप्टरॉन समने भर दिये, 30, 30, अब 30 के बाद 31 भरना है, तो 3d के बाद 4p आता है, 4p1, एक हो गया, 31, जर्मेनियम का, यहां से यहां तक सेम रहेगा, 32 बच गया, 4p2, अर्सेनिक का, 33, यहां से यहां तक 30 हो गया, 4p3, सेलिनियम का, यहां से यहां तक 30 हो गया, 4p4, 34, ब्रोमीन का, यहां से यहां तक 30 हो गया, 4p5, क्रिप्टन का, यहां तक 30 हो गया, 4p6, क्रिप्टन के बाद 36 के बाद आता है, 37 का नमबर, हली ना के रब, यह है, रिवीडियम, जिसका अटॉमिक नमबर होता है, 37, बेटा, मांगे, कार, स्कूटर, इस्ट्रॉंसियम, 38, और यहां होता है, इसकेंडियम, वाइट्रियम, और यहां होता है, इसकेंडियम, वाइट्रियम के बाद, टाइटेनियम, जिरकोनियम, यह होता है, 39 और यह होता है, 40, तम 40 तक निकालेंगे, 37 का हो गया, 36 का हो गया, 37, रिवीडियम का, 1, 2, 2, 2, 2, P, 6, 3, 2, 3, P, 6, 4, 2, 3, D, 10, यह कितना हो गया, 30, 4, P, 6, 36 हो गया, अब 4, P के बाद, 5, S को भरा जाता है, यह 37, स्ट्रॉंसियम, यहां तक हो गया, 36, और 5, P, 2, 5, S, 2, 38, 39, वाइट्रियम, यहां तक हो गया, 36, 5, S, 2, 38, 5, S, के बाद, 4, D, भरा जाता है, 4, D, 36, or 38, or a 39, 40, number, जर्कोनियम, चालिस नमबर, यहां तक हो गया, 36, 5, S, 2, 38, 4, D, 1, यहां तक हो गया, 4, D, 2, 40, अम मुझे बताओ, कि 31 से लेके 40 तक, कोई प्रोब्लेम है तो मताओ मेरे को, अधर्वाइस इसमें कोई एक्सेप्शन नहीं है, तो 1, 2, 40 में, 1, 2, 40 में, आपका, एक्सेप्शन करोब्लेम और कॉपर होता है, 24 और 29, किसी को 40 तक का आप कोई प्रोब्लेम है तो बोलो, किसी को प्रोब्लेम है तो अब ध्यान देना है आप एक मैं तुम लोगों सॉट्कॉट तरीका शिखा रहा हूं, मतलब वो शॉट्कॉट तरीका मतलब यह नहीं निकालने का, कॉन्फिक्रेशन निकालने का नहीं कर दो दूसरे टाइप से देता है, जो कैसे देगा, अब यह क्यों इनर्ट गैस के लिए, अब यहाँ पर तुम थार्ध्यान देना, यहाँ पर, यह 36 इलेक्ट्रोन था नहीं आप, इस चीज़ को इतना नहीं लिखके, 36 इलेक्ट्रोन को नहीं लिखके, ओ, क्या लिख देगा, 36 किसका होता है, हिलियम, नियोन, आरगन, क्रिप्टन का होता है, 10, 18, और यह 36 होता है, अब ध्यान देना, यह बार-बार यह है, 36 इलेक्ट्रोन नहीं लिखके, ओ, क्या लिख देगा, अब मैं इसको हटा रहा हो, तो यह सौटकॉट तरीका नहीं है, मतलब सौटकॉट लिखा गया है, कभी का यह बूक में ऐसे भी लिखता है, तो यह मत समझ जाना है कि बूक में क्या लिखा गया है, अब यह 36 इलेक्ट्रोन है, तो 36 इलेक्ट्रोन को हम क्रिप्टन लिख देएंगे, क्रिप्टन, इस 36 इलेक्ट्रोन का जो कन्फिगेशन है, और क्रिप्टन के इलेक्ट्रोन के बराबर है, यह 36 को हम यहां से यहां तक इलेक्ट्रॉन जो है और 36 है इसके बदले हम क्रिप्टल लिख देंगे फिर क्या आएगा फाइफ एस वन यह जो है इस ट्रॉंसियम का खंफिकेशन हम ऐसे भी लिख सकते हैं कि अब यहां पर वाइट्रियम का लिखना है तो यहां तक 36 है तो ंसरा असंद्री यह स्ट्रॉंसियम का नहीं है यह तो यह स्ट्रॉंसियम का है इसके लिए कैसे लिख giàitМыraband के Lee क्रिबटन और क्यालिपएइब सभी एगए फाइव समय सवन यहाशमेस सोन है ना और यह स्ट्रॉंसियम ओट्रियम के लिए क्रिप्तन और 5S2 और यह हो जाएगा 4D1 ठीक है इसके लिए क्या होगा जिर्कोनियम के लिए क्रिप्टन और 5S2 4D2 ठीक है अब ऐसे जब हम लिखते हैं तो हमारे मन में एक प्वेस्चन आता है कि क्या हम इनर्ट गैस को ही ले सकते हैं क्या कोई दूसरा जिंक को नहीं पकड़ सकते है हमें जिंक और अब नहीं लिखना है या सोडियम को लेकर नहीं लिखना है जब भी ऐसा लिखूँगी आप इनर्ट गैस को कही लिखूँगे ठीक है दूसरा बात यह है कि 37 है तो उसके नियरेश्ट वाला इनर्ट गैस लिखोगे यह नहीं कि नियोन लिख दी और आगे लिख रहे हो यह सोट को तरीका है लिखने का तो 37 को अगर लिखना है तो उसके पहले क्रिप्टन को लिखो 36 को और फिर 5S1 लिखो लाश्ट वाला यह बुक में लिखे रहता है ऐसा मिलिंग समझें 37 का लिखना है 38 के लिए एक चीज़ यहां पर गलती हुआ बार बार मिश्टेक हो रहा है अब यह जो है 36 का इसका हो गया दो है तो 5S2 हमें लिखना पड़ेगा 39 है तो 36 38 और 1 ठीक है 39 और 40 है तो 36 38 और 240 तो आपका जो पहला डाउट होना चीए कि सर क्या क्यों हम इनर्ट गैस ही लेंगे तहां इनर्ट गैस के अलावा सोडियम पोटेशियम वो सब नहीं लेना है ठीक है तो वो सौटकॉट लिखने का तरीका है तो थोड़ा सा और हम एक दो तरीका और सीख लेते हैं कि और कैसे लिखा जाता है अग्यों अग्यों बूख में ऐसे कभी कभी लिख देता है को हमें उस चीज को मीनिंग समय माना चाहिए ऐसा जो ही नहीं हमें लिखना आना ही चाहिए चाहिए मिनिंग आना चाहिए उसका मिनिंग क्या है ठीक है जैसे माल लो हमें लिखना है सोडियम का सोडियम का लिखना है तो 1s2, 2s2 और 2p6 ये 10 हो गया और 3s1 हो गया तो इसके बतले हम नियोन लिख दें क्योंकि ये 10 है ये 10 एलेक्ट्रोन है और ये 10 एलेक्ट्रोन जो है वो नियोन का कङरेशन है और यहां लिख दें 3s1 तो बुक में अगर ऐसा लिखा रहेगा ताम समझ जाएंगे कि ये अगर ये कन्फिगरेशन है तो नियोन का है अगर मालनों mg का है तो 1s2, 2s2, 2p6 और 3s2 तो यहां से यह तक हमें मीनिंग समझा रहे हैं में तुम्हें यहां सब्सक्राइब बार है इम जी तो यह सुरी दस है तो यह नियोन का configuration और यहां लिख देंगे 3s2 अगर उसी तरह से अलमूनियम का है तो 1s2 अब यह नहीं कि सर उसका कैसे लिखेंगे जींक के 30 यह उसका कैसे लिखेंगे लिखेने के लिखेंगे लेकिन हमें बूक में देगा तो हम समझने के लिए तुम्हें बता रहे हैं कैसे समझोगे आप यहां लिख देंगे नियोन और यहां लिख देंगे 3s2 3p1 है 13 के लिए तो तस इसका इलेक्ट्रोन और awak तीन में लिखना आना चाहिए ऐसा को जो ही नहीं है अज बूक में लिखके देगा तुसका को लिखना ही आना चाहिए कि हम लिखेंगे बस मीनिंग जानना है कि हमें इसका मीनिंग क्या होता है ठीग है है अमल्ला में 19 के लिए पोटैसियम के लिए ठीग है तो 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 4s1 होता है ठीग है अब यहां से यहां तक देखो गए आप तो यह देखोंगे आरगोन है आरगोन का अठार होता है और यह हो गया 4s1 कैल्सियम का ले लो कैल्सियम को ता है 20 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 4s2 यहां तक देखोंगे तो आरगोन है और यह हो जाएगा 4s2 तो कहने का मतलब इसका मीनिंग आना चाहिए ऐसा को जो नहीं कि लिखने आना चाहिए और हर इलमेंट के लिखना सीखेंगे ऐसा को जो नहीं है कि हम हर इलमेंट के लिखेंगे उसका क्या होगा इसका क्या होगा वो सब को जो भी नहीं है आपको पस मीनिंग निकालने आना चाहिए ठीक है तो अगर त对 11 कैंट्फिकेसर लेखिना है तो आपको निए लेना पड़ेगा बारा का निए लिए अतना लिए पड़ेगा आगर उनीजलेना अरगोल लिगना पड़ेगा ऑगर उननीजल पतने अर उनिक नवल लिएना पड़ेगा क्योंकि這種 निर ए इनुडब गैस ही ए निरेश इन फ अगर आप आगे क्वेशन जब पुछेगा इसका मीनिंग आप निकाल पाओ यहीं इन आप आपके लिए ठीक है तो हमें एने की सर ओक्या लिकाने समझ में नहीं नहीं आ रहा है तो यह इसको इतना बार बार नहीं लिखने के वजाए यह लिख देंगे अगर कोशन बनाना वता ऐसा को जो निक हमें यहीं लिख के बनाएंगे हमें भी लिख के बना सकते हैं तो यह वह रिख दिक्सन नहीं है ठीक इसको आप लिख लो और इस पे जादा का इसका कैसे हम लिखेंगे मीनिंग समझ में आना चाहिए है ठीक हम आगे अब बढ़ते हैं तो हम मैंने आपको एक से लेकर चालिश तक का कॉन्फिगेस निकलवा दिया सौट को तरीके बता दिया ठीक है अब एक दो और इस पर तरीके का हम बारें बात करते हैं अब एक दो तरीका में आपको और यहां पर तरीके नहीं मतलब इससे रिलेटेड क्या कोर्शन पुछा जायाएगा ओम मैं बता रहा हूं है ठीक है अब दखो यह है कि नीकल कि पीडी पीटी कि पहले मैं लिग दो इसको पूरा नीकल पीडी पीटी नहीं पढ़ होगे तो पीट होगे साइन्स टीचर भेरी क्रूड मैं फेको नीकू जींक नहीं पढ़ होगे तो पीटोगे ठीक है अब यहां देहां दो आप होता है क्या कभी कभी क्वेशन में आपको तेंध क्लास में एक से बीस तक कंफिकेशन निकाला गया होगा एक से बीस तक आपको निकाल कर दिया गया है 12 गा 282 13 गा 283 14 गा 284 15 गा 285 16 गा 286 17 गा 281 18 गा 282 19 का 288 18 2 आपको 20 गाल कर दिया गया होगा सब्सक्राइब दिया गया होगा वर बहुत है अब ध्यान देना अब एक किसका कैसे निकालेंगे एक किसका निकाल और आपसे गलती हो जाएगा रोख कैसे गलती होगा तो एक इस पाली इस तरीकेस नहीं नीकाले मह पहला हम अपना तरीका आप यह आला हमरा आपना तरीका हो जाएगा तो 1s2 2s2 2p63 sp 3p6 pour is to our 3d1 यहीं होता है ना दो इलेक्ट्रोन और 10 12 18 20 21 अब ध्यान से सुनना 1s2 है और यह 2s2 और 2p6 है यह यह यहां लिखा गया है 3s2 3p6 मैं इसको यहां लिख रहा हूं यह इसलिए यहां लिखा गया क्योंकि इसका एनर्जी ज्यादा इसलिए पहले है बाद में फिलप होता है लेकि एक्शुल मीर्ड का पाइन यह 333 है और fate 1 कि यानि ये और बीट नंबर वन है दिस आनी ज कर विट नंबर वन और ये और बिट नंबर टू है और यह orbit number 3 है, यह वाला, हाँ, बाद में भारा गया है, इसका मतलब यह नहीं कि यह orbit number 3 नहीं है, बाद में इसले भारा गया है, क्योंकि इसका energy ज्यादा है, और यह orbit number 4 है, यह orbit number 4 है, तो orbit number 1 में कितना electron हुआ? 2 electron हुआ, और वीट number 2 में कितना electron हुआ? 2 electron हुआ, sorry 8 electron हुआ, 2 और 6, 8 हुआ, यह this one is orbit number 2, और वीट number 3 में कितना हुआ? 9 हुआ, आप 18 मतलिक देना, 9 हुआ, और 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 वीट number 4 में 1 electron हुआ, यह आप 21 काने का लोगे, इसका हो जाया हैगा, 2, 8, 9 और 1, यह आप पहले निकालते तो यह गलत हो जाता, तो पहले मैं इसको निकाल के दो कैसे convert कर दे इसमें, इससे मैंने इसको convert कर दिया, यह आपको conversion मतलब इससे इसमें निकाले, क्योंकि कभी तभी तभी इसकी हमें ज़रोद पढ़ जाते, यह कोशन पूछ देता है, क्य इंडियाम के आउटरसल में कितने एलिक्टों है, इसके इंडियाम के आउटरसल में एक एलिक्टों है, तो यह आप फोरेश्टू होगा, वरवर, 10, 19, 20, 21 से 2, इस तरह से आपको निकाल लगे यह करना, समझ में आए गया, तो कहीं पर नहीं समझ में आए, तो इस तरह से लिएक आप इसमें convert कर लेना, क्योंकि कई वर कोशन पूछा जाए, दो कैसे कोशन पूछा जाएगा, आपसे, एक होता है, PD, यह बोला, PD, तो थे करोंane, PD क्या कर तो जीतना काओ राँगा, हिकक्न तो 1 टाःम महीं बता हूँ तो आपको ध्यान में भी रखते चलना है तो अभी तक एक से 40 तक में क्रोमियम और कॉपर काया था अब देखो उसके बाद वाला अब एक ची और धान देना है क्या दान दोगे जींग डियम मर्कूरी और कोपर्नियम सी यहां से यहां आने के लिए प्लस एटीन किया जाता है एटॉमिक नंबर में यहां से आने के लिए प्लस एटीन किया जाता है और यहां से यहां आने के लिए प्लस थर्टी टू किया जाता है और यहां से यहां आने के लिए प्लस थर्टी टू किया जाता है एटॉमिक नंबर में तो जीन के का 30 है तो कैडमिय क्या होगा इस सब दी ब्लोग पूरा डी ब्लोग के लिए वैलिड है मैंने आपको एस ब्लोग और पी ब्लोग लिखवाया था डी ब्लोग ले लिखवाया था तो जीन का 30 है तो कैडमियम का कितना हो जाएगा हो टी में 32 अट कर दो कितना जाएगा एटी तो मर्क्यूरी के अटामिक एटी हो जाया एटी में 32 एट कर दोगे कितना हो जाएगा वन वन टू यानि कोपर नियम का सी एंगा वन वन टू होगा ठीक है यह भी आप ट्रीक लिख लेना डी ब्लोग वाला कि डी ब्लोग में कैसे यहां पर यह टॉमिक नंबर निकाला जाते है यह पूरे डी ब्लोग के लिए भैलीड है अब तो निकेल आइडन का 26 होता है और यह 27 होता है और यह 28 होता है और यह 29 और यह 30 यह 21, 22, 23, 24, 25 एट लिस्ट उपर अला याद होना चाहिए तो बताओ निकेल का 28 है तो प्लैडिनम, PD, PD क्या क्या होगा, PD क्या होगा, अब 28 में क्या आइड कर दो, 18, तो क्या मिलेगा, 28 में 18 आइड कर दो, चर्वार मर न हें यहां से यहां जाने के लिए, 18 कर आध चैट आहसे लिखने के लिए, तो पॉरस अःशए लिखलो, फरहा सा गैप कर लीए इसको पर्वर है, फवरा इसको क्या करों गैप करो जींक कैडमियम यहां से यहां आने के लिए प्लसेटीन यहां से कैडमियम मर्क्यूरी यहां से लिए प्लस हुद्स 372 और यहां सी लिए अब यहां देहो किकल के बाद पी दियां तैं गलत गया था पीटी नहीं पड़ ओगे तो पीटोगे तो यहां से यहां नेकले प्लोस है एटीन और यहां से आनेकली अले प्लाइडीनम का इसका 28 होता है 18-12 हाइट कर दी कितना हो जायेगा 46 यह यह ओजिया कोटी शिक्स हाटिक है अब धियान देना यहां पे हमें प्लौदीनम का भी आ कको जीएशान जो था ए ओए एक्सेप्शन और एक टक मैं सेप्शेप्शन कौन कौन बतायाँ हो एक से 14 तक में मैं क्रोपर ॐ– और च्रोमिय प्लाइडीनम का भी एक्सेप्शन होता है प्लाइडीनम का तो प्लाइडीनम का कंशिगेशन कुछ इस तरह से होता है पीडी क्या पीडी 46 होता है इसका 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, और 3d10 यहां थोड़ा रुपते हैं और पता करते हैं कितना हमने फिलप कर दिया दो दो चार, और सहा, दहा, बारह, अठारह, बीस, और दस, तीस, तीस भर दिया, तीस के बाद क्या हम भरेंगे, 4p6, 36 भर दिया हमने, यहां तक 30 हमने भर दिया था और यहां पर 36 हो गया है 4p के बाद हम 5s2 भरते हैं, यहां तक हम 38 आ गया है, 38, 5s2 के बाद हम भरेंगे 4d, 40, अब 40 में कितना बच गया, 8 बच गया, यहां पर 8 बच गया, अब यह हो गया, 46, काउन कर लो, 46 हो गया होगा, यहां तक 30, और 6, 36, और 2, 38, 38, और 8, 46 हो गया, यह प्लेडिनाम का कंफिगेशन होना चाहिए था, लेकिन यह exception है, यह ऐसा होता नहीं है, तो होता कैसा है, 1s2, 2s2, 2p6 है, 3s2, 3p6 है, 4s2, 3d10, 4p6 है, अब यहां पर एक भी इलक्ट्रोन नहीं होता है, 4d, यहां पर 5s0 हो जाता है, और 2 इलक्ट्रोन यह यहां चला जाता है, इसका हम expression बाद में समझेंगे, ऐसा क्यों हो गया है, लेकिन 2 इलक्ट्रोन यह उड़के यहां चला जाता है, इसका actual में यह configuration होता है, यह होना चाहिए था, लेकिन यहां पर यह 0 इलक्ट्रोन होता है, और यहां चला जाता है, बुरबर है, अब हमारा काम है, इसमें पुछा जाता है कि आउटर सेले में कितने इलक्ट्रोन है, तो देखो, यह 1 है, यह 1 is 2, और यह 2 है, 2 is 2 और 2 P6, और यह 3 है, तो 3 वाला का साथ में लिखो, 3 is 2, 3 P6, और यह 3 वाला के यहां है, तो 3D 10, यहां कभी कभी बुक में यहां भी लिखा रहता है, फिलप होने के लिए बाद में फिलप होता है, क्योंकि एनर्जी उसका है, 4S वाले को एक साथ लिखो, तो 4S2, 4P6 है, और 4D 10 होता है, तो यह और विट नमबर 1 है, और विट नमबर में कितने इलेक्ट्रोन, 2, और विट नमबर 2 में कितने इलेक्ट्रोन, 8 है, और विट नमबर 3 में कितने इलेक्ट्रोन, 18, और और विट नमबर 4 में कितने इले 18 एलेक्ट्रोन है तो यह सब चीजे जो आप तेंथ क्लास में 20 तक सिखे थे उसको एक्स्पेंड हो गयाए टू एट एटिन और ये टिन ठीक है ये एटिन इलेक्ट्रोन इसके आउटर सेल में तो ये पूछा जाता है और आप जब फंडामेंटल बना होगे तो वहां कोशन से मिलेगा भी कि इसके आउटर सेल में आउटर सेल में 18 इलेक्ट्रोन होता है तो यह एक इंपोर्टेंट कंसेप्ट है यह जानने के लिए जो आप तेंद क्लास में जानते थे ऐसा लिखना अब क्या गरेंगे हम ऐसा लिखके अगर कोई कोशन मालों ऐसा आया कि इस तरह से लिखना है वह मार्ण कर सकते हैं बरबर है इससे में से असानी से यह हम निकाल पाएंगे इसलिए प्रेंद ten लास में 20 तक ही सिखा जाता ही कि आगे डिष्टर में भ esteo श्याटा यह एक सिक्वेंस में लेख चलता है आगे एक 20 तक सिक्वेंस में चलता है लेकिन आगे सिक्वेंस में नहीं चलता है इसलिए आपको 20 तक ही सिखाई आता है ठीक है तो यह आप राइट डाउन कर लो यह चीज़े सम्झ में आए गए है सबको तो एक्वेशन है एक्स इज एक्स इटामिक नंबर एक्स जो है ओए टामिक नंबर है और इलमेंट उस इलमेंट का जो ज़स्ट प्रुजेंट है एबोब दी सिल्वर मेटल आइड वाई एज एटामिक नंबर आप इलमेंट ज़स्ट प्रुजेंट बिलो दी सिल्वर मेटल find the value of x plus y divided by 12 x plus y by 12 का value बताओ क्या होगा अप्सन में देदू पहला अप्सन ए में है 6, B में है 7, C में है 8 और D में है 9 एक एंसर आ आ गया है और और करेक्ट भी है रंजन दीनिक आया एंसर लेकिन कोई प्रिडिक्टेवल देखके एंसर नहीं निकालोगे क्योंकि एक्जाम में आपके सामने प्रिडिक्टेवल नहीं रहता है मधूरा का भी एंसर आया सुपर कस्वा कौन है पर्स चलो विने सवंद का भी एंसर आया सब का एंसर आया नाइन ठीक है करेक्ट नाइन यहां सिल्वर है यहां कि सिल्वर एजी एउ सोना चांदी तंबा सोना चांदी तंबा एक कोई नेज मिटल अब सिल्वर के टामिंग नमर कितना होता है अगर नहीं आधे तो इसका त्यायद होगा 29 29 में 16 अधिकरेंगे 47 होता है 47 में अगर इसका नहीं आधे तर ठाड़ी टो एड़ और दो कितना होगा तो इसका निकाल लेंगा इसका निकाल लेंगे इस तीनों में से किसी यह जोना जेकर क्यों मारपा स्ट्रीक है अब एक्स इसको बोल रहा है अब इसको बोल रहा है अब बोलाए कि इसका फेलु बता तो 29 plus 79 को डिवाइड वेट तू यह 108 हो जायेगा डिवाइड वै cancel हो जायेगा नाइ लेन सरायेगा क्लिर स्वाजना आया सबको